Welcome back दोस्तों, आज इस video में मैं आपको मोटरसाइकिल, स्कूटर या फिर कार को वापस से एक नया कैसे बनाया जा सकता है या फिर उन्हें लॉन्ग टाइम में उनकी जो shine है उनको आप कैसे मेंटेन रख सकते हैं, वो मैं इस video में आपको बताने वाला हूँ। इस video में मैं आपको सिर्फ आसान तरीके ही बताऊंगा जिसमें समय भी कम लगेगा और आप घर पे भी ये कर सकते हैं। यहाँ पे अभी मेरे पास सिर्फ कार बस ही है, स्कूटर और मोटरसाइकिल अभी घर पे नहीं है। तो यहाँ पे जो भी मैं बताऊंगा कार के रिलेटेड वो मोटरसाइकिल और स्कूटर पे भी अप्लाई होगा। यहाँ पे मैं सिर्फ तीन तरीके की ही बात करूँगा। पहले मैं इस कार के बारे में बता देता हूँ। तो दो साल पुरानी ये कार है, अभी भी इसका जो पेंट है वो बिल्कुल नया जैसा ही है, shine पहले जैसे ही है। तो देखो, सबसे पहला जो काम आपको करना है ना, वो करना है कि कार को हमेशा कार के लिए जो शैम्पू आते हैं उन्हीं से वॉश करना है। कार को वॉश करते समय माइक्रोफाइबर क्लॉथ का यूज करना चाहिए। कई बार हम गंदे कपड़ों का यूज करते हैं, पता नहीं कितने पुराने कपड़े हमारे पास पड़े होते हैं, उनसे ना कार के पेंट के ऊपर ना बहुत ज़्यादा स्क्रैच आते हैं और जब कार के ऊपर स्क्रैच ज़्यादा आएंगे तो जो कार की shine है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। कार को वॉश करने के बाद ना उसको पॉलिश करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे मैं जो प्रोडक्ट आपको बताऊंगा वो कोई स्पॉन्सर video नहीं है। इसके लिए ना मैं वैक्स पॉल का सिल्की टच वाला पॉलिश यूज करता हूँ। ये पॉलिश सिर्फ कार के मेटल पार्ट में यूज करने के लिए बनी है, इसको आप fiber पार्ट में नहीं लगा सकते हैं। फोर हंड्रेड रुपीज़ का ये मैंने लिया था, लगभग डेढ़ साल पे हो गए हैं। लिक्विड फॉर्म में ये पॉलिश आती है और बहुत ही अच्छी पॉलिश है ये। इसको आप कार के मेटल पार्ट में एक बार यूज करेंगे तो ये तीन से चार महीने वहाँ पे रहती है। ये जो पॉलिश है ना, ये सिर्फ मेटल पार्ट के लिए है। अगर हम इसका यूज fiber पार्ट में करते हैं ना तो ये कुछ देर के लिए एक वाइट लेयर बना देती है जो देखने में बहुत ही बेकार लगता है। तो कार के fiber पार्ट में पॉलिश करने के लिए हम Sheeba की डैशबोर्ड पॉलिश का यूज करते हैं। इसको भी यूज करते हुए मुझे लगभग साल भर हो गया है। अमेजोन में मैंने इसे डिस्काउंट में लिया था। इसके अलावा आप इस पॉलिश को ना स्कूटर में भी यूज कर सकते हो और मोटरसाइकिल के fiber पार्ट में भी आप इसे लगा सकते हो। दोनों पॉलिश को आप मोटरसाइकिल और स्कूटर में भी यूज कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं कि ये सिर्फ कार के लिए ही बनी है। इनको अप्लाई करने के लिए ना ये मेरे पास स्पॉन्ज के दो पीस हैं, ये मुझे Sheeba कंपनी के साथ मिला था। इससे मैं पॉलिश को पूरे कार में अप्लाई करता हूँ और उसको रब करने के लिए ना मेरे पास माइक्रोफाइबर क्लॉथ है। और ध्यान रखिएगा, कार को हमेशा माइक्रोफाइबर क्लॉथ से ही साफ़ करना चाहिए। पॉलिश करने के बाद पॉलिश को shine लाना है तो भी आपको माइक्रोफाइबर क्लॉथ का यूज करना है। ये मैंने अभी लिया है, इससे पहले भी मैं इसी कंपनी का माइक्रोफाइबर क्लॉथ यूज करता था। इसकी खासियत होती है कि जो भी डस्ट पार्टिकल वगैरह होते हैं वो इसी के अंदर फंस जाते हैं और कार के जो सरफेस है, मेटल सरफेस के ऊपर ये स्क्रैच नहीं मारती। अगर आप साधारण कपड़े से ही कार को रेगुलर क्लीन करेंगे तो आप देखेंगे कार के ऊपर बहुत ज़्यादा स्विल मार्क आ जाते हैं।
काफ़ी समय हो गया है मुझे इस कंपनी के इस माइक्रोफाइबर क्लॉथ को यूज करते हुए। और तीसरा सबसे मेन जो है ना, अगर आप कार लंबे समय के लिए पार्क कर रहे हैं या ज़्यादा आप कार नहीं चलाते हैं तो कार को हमेशा कवर करके रखना चाहिए, कवर का यूज करना चाहिए। और कभी भी कार को डायरेक्ट सनलाइट में पार्क नहीं करना चाहिए। सनलाइट में किसी भी चीज़ का कलर उड़ जाता है, फेड हो जाता है। तो यही था मेरा वीडियो। मैंने इसमें पॉलिश करना नहीं बताया क्योंकि ऑलरेडी मैंने एक वीडियो अपलोड की है जिसका लिंक आई बटन में आपको मिल जाएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।